Hello everyone, welcome to our channel. आज का वीडियो railway group D candidates के लिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि railway group D seat intimation जारी होने के बाद Railway Group D छात्रों के बीच खुशी की लहर है और उसका जो सबसे बड़ा कारण है वह होम सेंटर का होना है। मैंने आपसे पहले ही बताया था कि इस बार जो आपका Railway Group D Exam में है वो होम सेंटर दिया जाएगा। उस टाइम पे मैंने आपसे न्यूज़ शेयर भी किया था कि इस बार जो है आपका वो आपके एड्रेस के पिन कोड से वेरीफाई किया जाएगा। आपका जो भी एड्रेस का पिन कोड रहेगा उससे 300 किलोमीटर के रेंज में ही आपका सेंटर होगा। तो ठीक वैसा ही हुआ है। तो रेलवे के इस फैसले का हम सभी छात्र, हम सभी शिक्षक, हम सभी यूट्यूबर स्वागत करते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आज की इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले कुछ सिटी इंटीमेशन को देखेंगे और जानेंगे कि छात्रों का जो एग्जाम सेंटर है वो कितनी दूर पे है। तो फिर चलिए आज की सेशन की शुरुआत करते हैं। जो लोग चैनल पे नए हो या फिर जिन भी लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोगों से रिक्वेस्ट होगा सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैंने आपसे जैसा बताया था आपको ठीक वैसा दिख रहा है। तो कंटेंट की जलवा को, कंटेंट के पावर को आप लोग समझो। फिर चलिए आज की सेशन की शुरुआत करते हैं। देखो सबसे पहले इनका जो एग्ज़ाम सेंटर है तो कहाँ पे है, तो राजस्थान के कोटा शहर में है, यानी कि होम स्टेट इनका भी सेंटर दिया गया है। इनका एग्ज़ाम 17 अगस्त 2022 को शिफ्ट 2 में होना है। नेक्स्ट कैंडिडेट की यदि मैं बात करूं तो आप लोग कहोगे इनका जो एग्ज़ाम है वो पटना में है। अब यहाँ पे स्टेट कौन सा, तो बिहार का। आप लोग कहोगे सेम स्टेट में यहाँ भी यहाँ पे सेंटर दिया गया है। इनका एग्जाम 22 अगस्त 2022 को शिफ्ट 2 में है। अब यहाँ पे देखोगे आप लोग नेक्स्ट जो कैंडिडेट हैं इनका जो एग्ज़ाम है वो झारखंड के जमशेदपुर शहर में है, यानी कि सेम होम स्टेट यहाँ भी सेंटर है। 17 अगस्त 2022 को शिफ्ट 1 में इनका सेंटर है। तो आप लोग इस तरीके से देख सकते हो छात्रों का जो है इस बार होम सेंटर है। अब रही बात फेज़ 2 की, तो ध्यान से समझना, कुछ छात्रों का एग्जाम फेज़ 2 में है, किसी का फेज़ 3 में, 4 में, 5 में। तो यहाँ पे यदि आप लोग अपना डिटेल डालकर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के यहाँ पे लॉगिन करने की कोशिश करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। Dear candidates, you are not scheduled in this phase, please wait for further communication. यानी कि आपका जो एग्ज़ाम है वो इस फेज़ में नहीं है, तो आप लोग प्रतीक्षा कीजिए, यहाँ पे क्लियर कहा गया है। तो चलिए आज की इस वीडियो में यहीं तक। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो आप लोगों के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर करना। सभी का जो एग्ज़ाम सेंटर है वो होम सेंटर है। यदि आपका सेंटर 300 किलोमीटर से दूर है तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हो। फिर चलिए आज के इस वीडियो में यहीं तक। Thank you so much.